हेलो दोस्तों, मैं विनोद। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं किस तरह से आप अपना नाम आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में चेक करेंगे कि इसमें आपका नाम है या नहीं। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, अगर आपका नाम आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में है तो आपको साल में पाँच लाख तक का इलाज मुफ्त मिल सकता है। जैसा कि आप जानते हैं, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत देश के 10 करोड़ परिवारों को साल में पाँच लाख रुपए के मुफ्त इलाज की गारंटी दी गई है, जिसका किसी भी आपातकालीन स्थिति में लाभ उठाया जा सकता है। इस स्कीम के तहत आप किसी भी सरकारी और तमाम प्राइवेट अस्पतालों में अपना इलाज करा सकते हैं। यदि आपका परिवार इस स्कीम के दायरे में आता है तो आप भी पाँच लाख तक का इलाज करवा सकते हैं, वो भी मुफ्त। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य में आप अपना नाम चेक करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकॉन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप चेक करेंगे अपना नाम। आप अपना गूगल का होम पेज खोल लीजिए और वहां पर आपको टाइप करना है PMJAY dot G O V dot in. मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको क्या टाइप करना है। आपको टाइप करना है PMJAY dot G O V dot in, I N in. उसके बाद आप इसको सर्च कीजिए। क्लिक करते ही ये आपको national health authority Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको लेकर चला जाएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर सारे डिटेल्स दिया गया है कि कितना क्या है। उसके बाद आप देख सकते हैं मेनू, मेनू में हुआ दिया हुआ है M I eligible. M I eligible पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या पॉलिसीज़ है। यहाँ लॉगिन दिया हुआ है, आपको लॉगिन करके देख लेना पड़ेगा कि आपका प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना में आपका नाम है या नहीं। आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। आपका जो मोबाइल है वो मोबाइल नंबर आप डालिए टेन डिजिट का।
उसके बाद नीचे देख सकते हैं आपका कैप्चा दिया हुआ है स्क्रीन पर, लिखा हुआ है एक बॉक्स में, जो लिखा है सेम टू सेम आपको कॉपी करना है, सेम टू सेम आपको टाइप करना है। आप उसको टाइप कर दीजिए। इंफॉर्मेशन कुछ दिया है, देख लीजिए ये क्या इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन में दिया है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत 10 करोड़ से अधिक परिवारों को लाभ मिलेगा। अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन कर पता करें आपका परिवार प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में शामिल है या नहीं। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ लेने के लिए आपको कोई आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। फिर दिया है अगर आपका परिवार प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना लिस्ट में शामिल है तो आप चिकित्सा उपचार के लिए किसी भी सूचीबद्ध अस्पताल में प्रतिवर्ष पाँच लाख तक का लाभ उठा सकते हैं। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन दिया गया है इसमें। फिर नीचे लिखा है इस योजना का लाभ लेने के लिए कोई पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम लोग नाम चेक करते हैं। आपने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया, कैप्चा जो कोड है वो कोड डाल दिए, फिर आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक कीजिए। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके पास सिक्स डिजिट का एक ओटीपी आपके मोबाइल पर आ गया होगा। इस उस ओटीपी को आप यहाँ पर डाल दीजिए जो ओटीपी आपके मोबाइल पर आया है। उसके बाद आपको यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन दिया, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप सबमिट बटन को दबाइए। सबमिट बटन को दबाइए। सबमिट दबाते ही देखिए सर्च ऑप्शन आ जाता है आपको। अब यहाँ दो सर्च ऑप्शन दिया है। सर्च ऑप्शन में देखिए ऊपर में दिया है सेलेक्ट स्टेट, आप जिस स्टेट में रहते हैं उस स्टेट को चूज़ कर लीजिए। आप यहाँ पर सारे स्टेट दिया है, भारत के सारे स्टेट का नाम दिया है। आप जिस स्टेट में रहते हैं उस स्टेट को चूज़ कर लीजिए। मैं एग्जांपल का तौर से एक स्टेट चूज़ कर रहा हूँ। मैंने एग्जांपल के तौर से बिहार चूज़ किया और कैटेगरी में मैंने यहाँ देखिए कैटेगरी यहाँ दिया है, सर्च बाय नेम कर सकते हैं, search by HHD number, search by ration card number, search by mobile number. चलिए हम लोग एक करके देख लेते हैं। Search by mobile search by name करने से क्या आता है। सर्च बाय नेम करने से आपका नाम, फादर्स का नाम, मदर्स का नाम, स्पाउस का नाम, male female, age, select rural, ये फॉर्म को आपको भर के खोजना पड़ेगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है देखिए search by HSD number. अगर आपके पास एचएसडी नंबर है तो एचएसडी नंबर से सर्च कर सकते हैं। फिर देखिए है सर्च बाय राशन कार्ड, इस पर क्लिक कीजिएगा तो राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ डालने में बोल रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ दिया है search by mobile number, mobile number कीजिएगा तो आपका मोबाइल नंबर से सर्च कर सकते हैं। तो चलिए मोबाइल नंबर से देखते हैं सर्च करके कि लिस्ट में नाम है या नहीं। मैं अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर दे रहा हूँ।
आप अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर टाइप कर दीजिए। उसके बाद सर्च पर जाके क्लिक कीजिए। सर्च पर क्लिक करते ही ये सर्च करेगा। उसके बाद देखिए आपका यहाँ पर सर्च करने के बाद आपका यहाँ नंबर रिकॉर्ड यहाँ फाइंड करेगा और देखिए यहाँ पर मेरा रिकॉर्ड आ गया है। कुल परिवार का कुल परिणाम दिया हुआ है, नेम रिकॉर्ड दिया है, सारे लोगों का नाम यहाँ पर दिया, मेरे परिवार में जितने लोग हैं सारे लोगों का नाम दिया हुआ है, एक्शन दिया हुआ है, नेम दिया है, एज दिया है, जेंडर दिया है, एचएचडी नंबर दिया है, डाटा सोर्स, सारे चीज़ डिटेल्स यहाँ पर दिया है। और डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं, किसी पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि क्या है डिटेल्स है। ये डिटेल्स में मैंने क्लिक किया, करने के बाद देखिए डिटेल्स में पूरा बेनिफिशियरी का डिटेल्स आ गया, पूरा नाम, gender, date of birth, age, state, district, सारे चीज़ ये आ गया। फिर get and get details on SMS में करेंगे तो एसएमएस आपके पास आ जाएगा। तो दोस्तों, आज आप जानें किस तरह से प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना में अपना नाम चेक करेंगे, किस तरह से देखेंगे आपका नाम इस लिस्ट में है या नहीं। अगर आपका नाम लिस्ट में है तो आपका परिवार को पाँच लाख तक सालाना मुफ्त इलाज करने की सुविधा मिल सकता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूँ। धन्यवाद।